जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी को आपके अपने YouTube channel Sudhir education Masti पर। मैं सुधीर कुमार आप सभी को स्वागत करता हूं। साथियों, आज हम लेकर आए हैं विटामिन से संबंधित महत्वपूर्ण 55 प्रश्न और 51 प्रश्न हमने अगले वीडियो में डाल चुका हूं, जो हमारे चैनल Sudhir Education Masti पर आप सर्च करके देख सकते हैं। टोटल 106 प्रश्न है फ्रेंड्स। 106 प्रश्न देखने के बाद आपको कोई भी एग्जाम में विटामिन से संबंधित प्रश्न नहीं छूटेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन शुरू करने से पहले हम इंट्रोडक्शन दे देते हैं विटामिन के बारे में। विटामिन का आविष्कार फंक ने 1911 ईस्वी में किया था। यह एक प्रकार का कार्बनिक यौगिक है। विटामिन से कोई भी कैलोरी प्राप्त नहीं होती है, परंतु यह शरीर के उपापचय में रासायनिक प्रतिक्रियाओं के नियम के लिए अत्यंत आवश्यक है, इसलिए इसे रक्षात्मक पदार्थ भी कहा जाता है। चलिए फ्रेंड्स, फर्स्ट नंबर क्वेश्चन शुरू करते हैं। विटामिन एच को और किस नाम से जानते हैं? तो याद रखिएगा, विटामिन एच को बायोटीन और विटामिन बी सेवन के नाम से जानते हैं। Second number question, second number प्रश्न है फ्रेंड्स, विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम क्या है? पैंटोथेनिक अम्ल। तीसरा नंबर प्रश्न, विटामिन ई विशेषतः किसके लिए महत्वपूर्ण है? लिंग ग्रंथियों की सामान्य क्रिया के लिए। चौथा नंबर प्रश्न, विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम क्या है? नियासिन और निकोटेनिक अम्ल। पांचवा नंबर प्रश्न, विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? कैल्सीफेरॉल, याद रखिएगा। रिकेट्स रोग किस विटामिन की कमी से होता है? विटामिन डी के कमी से। सातवां नंबर प्रश्न, विटामिन से कितनी ऊर्जा मिलती है? तो याद रखिएगा, विटामिन से कोई भी ऊर्जा नहीं मिलती है। आठवां नंबर प्रश्न, कौन सी विटामिन एंटीऑक्सीडेंट यानी प्रतिउपचायक के रूप में कार्य करती है? तो विटामिन सी। नौवां नंबर प्रश्न है फ्रेंड, विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या है? थायमीन। दस नंबर प्रश्न, विटामिन बी की कमी से होने वाला रोग क्या है? बेरी बेरी, याद रखिएगा। ग्यारह नंबर प्रश्न, किस विटामिन की कमी से मानसिक विकार यानी मंद बुद्धि और पेलाग्रा रोग होता है? विटामिन बी थ्री के कमी के कारण। बारह नंबर क्वेश्चन, मानव शरीर में आरबीसी बनाने में कौन सा विटामिन मददगार होता है? Vitamin C. तेरह नंबर प्रश्न, वसा, विटामिन, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन में किसकी आवश्यकता कम मात्रा में होती है? तो याद रखिए विटामिन का।
चौदह नंबर प्रश्न, वर्षा के जल में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो विटामिन बी बारह वर्षा के जल में पाया जाता है फ्रेंड। पंद्रह नंबर क्वेश्चन, यकृत में प्रोथ्रोम्बिन के निर्माण के लिए कौन सा विटामिन उत्तरदायी है? तो याद रखिएगा विटामिन के। सोलह नंबर प्रश्न, विटामिन का मुख्य कार्य क्या होता है? भोजन के उत्प्रेरक के रूप में कार्य करना। सत्रह नंबर प्रश्न है फ्रेंड, किस विटामिन को हार्मोन भी कहते हैं? तो विटामिन डी को हार्मोन भी कहते हैं। अठारह नंबर प्रश्न, कौन सा विटामिन हड्डियों को मजबूत करता है? तो विटामिन डी हड्डियों को मजबूत करता है। उन्नीस नंबर प्रश्न, पॉलिश किए हुए चावल खाने से कौन सा रोग होता है? बेरी बेरी। बीस नंबर प्रश्न, बीस नंबर प्रश्न है फ्रेंड, माँ का दूध नवजात को लगभग संपूर्ण आहार प्रदान करता है, लेकिन इसमें निम्न का अभाव रहता है। तो याद रखिएगा लौह आयरन का अभाव रहता है। इक्कीस नंबर प्रश्न, विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? तो आंवला याद रखिएगा। बाईस नंबर प्रश्न, प्रोटीन का मुख्य तत्व कौन सा है? कार्बन। प्रोटीन का मुख्य तत्व कौन सा है? कार्बन याद रखिएगा। तेईस नंबर प्रश्न, सामान्य क्रियाशील महिला के लिए प्रोटीन की दैनिक मात्रा कितनी है? तो सामान्य क्रियाशील महिला के लिए छियालीस ग्राम होनी चाहिए। चौबीस नंबर प्रश्न, दूध पिलाने वाली महिला के लिए आहार में प्रोटीन की मात्रा कितनी होनी चाहिए? तो इसका याद रखिएगा फ्रेंड्स सत्तर ग्राम। राइट आंसर हो जाएगा सत्तर ग्राम। पच्चीस नंबर क्वेश्चन, दूध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम कौन सा है? रेनिन। छब्बीस नंबर प्रश्न, ब्रोंकाइटिस रोग के उपचार में कौन सा विटामिन लेना चाहिए? Vitamin C. सत्ताईस नंबर प्रश्न, किसके अवशोषण में विटामिन सी मदद करता है? तो याद रखिएगा लौह को। अट्ठाईस नंबर प्रश्न, कौन सा विटामिन खट्टे फलों में पाया जाता है तथा चर्म को स्वस्थ रखने में उपयुक्त होता है? तो विटामिन सी। उनतीस नंबर प्रश्न, कौन सा विटामिन स्वप्न को पर्याप्त समय तक याद रखने में मददगार है? तो याद रखिएगा vitamin B six, vitamin B six. उनतीस नंबर प्रश्न, कौन सा विटामिन स्वप्न को पर्याप्त समय तक याद रखने में मददगार है? Vitamin B six. तीस नंबर प्रश्न, बाल किस प्रोटीन का बना होता है, उसे क्या कहते हैं? तो याद रखिएगा कैरोटीन, कैरेटिन, सॉरी कैरेटिन याद रखिएगा। पपीते में मुख्यतः कौन सा विटामिन पाया जाता है? Vitamin A. बत्तीस नंबर प्रश्न, अल्फा केराटिन एक प्रोटीन है जो उपस्थित रहता है ऊन में और जानवरों के बाल में, याद रखिएगा।
तैंतीस नंबर प्रश्न, दूध का सफ़ेद रंग किस कारण से होता है? तो दूध का सफ़ेद रंग केसीन के कारण होता है। चौंतीस नंबर प्रश्न, मनुष्य की आंख की रोशनी के लिए कौन सा विटामिन लाभदायक है? Vitamin A. पैंतीस नंबर प्रश्न, किस विटामिन को रोग प्रतिरोधक विटामिन यानी एंटी इन्फेक्शन विटामिन कहते हैं? तो याद रखिएगा विटामिन ए को। छत्तीस नंबर प्रश्न, विटामिन ए प्रचुर मात्रा में पाया जाता है किसमें? याद रखिए गाजर में, हरी सब्जी में, मूली में, मुरली लिखा गया फ्रेंड्स, यहाँ मूली होगा, मूली आदि में। सैंतीस नंबर प्रश्न, वयस्कों में होने वाली बीमारी अस्थि मृदुता या ऑस्टियोमलेशिया किस विटामिन की कमी से होता है? तो विटामिन डी। अड़तीस नंबर प्रश्न, किस विटामिन की कमी के कारण मनुष्य की त्वचा और होंठ फट जाता है? तो विटामिन बी टू के कमी के कारण। उनचालीस नंबर प्रश्न, एनीमिया रोग किस विटामिन के कमी के कारण होता है? तो विटामिन बी बारह के कमी के कारण होता है। चालीस नंबर प्रश्न है फ्रेंड, विटामिन बी नाइन का रासायनिक नाम क्या है? फॉलिक अम्ल। इकतालीस नंबर प्रश्न, किस विटामिन की कमी से बाल गिरते हैं या झड़ते हैं? विटामिन बी सेवन के कमी के कारण। बयालीस नंबर प्रश्न, किस विटामिन की कमी के कारण मसूढ़े से खून आता है? तो याद रखिएगा विटामिन सी के कमी के कारण। तैंतालीस नंबर प्रश्न है फ्रेंड, आंवले में कौन सा विटामिन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो विटामिन सी। चौवालीस नंबर प्रश्न, कौन सा विटामिन मूत्र के माध्यम से उत्सर्जित होता है? याद रखिएगा विटामिन सी। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन, कौन सा विटामिन घाव को भरने में सहायक होता है? तो याद रखिएगा विटामिन सी। छियालीस नंबर क्वेश्चन, कौन सा विटामिन शरीर में कैल्शियम का स्तर बनाने में मदद करता है? तो याद रखिएगा विटामिन डी। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड, किस विटामिन की कमी के कारण बच्चों के अंगों की अस्थियां मुड़ जाती है? तो याद रखिएगा विटामिन डी के कमी के कारण। अड़तालीस number question, vitamin B six का रासायनिक नाम क्या है? पायरिडॉक्सिन। उनचास number question, vitamin B ten का रासायनिक नाम क्या होता है? याद रखिएगा पैरा अमीनो बेंजोइक अम्ल। पचास number question, vitamin B ten की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? रुधिर क्षीणता। याद रखिएगा रुधिर क्षीणता। फिफ्टी वन नंबर क्वेश्चन है, विटामिन के का रासायनिक नाम क्या है? तो याद रखिएगा फिलोक्विनोन और क्विनोन। फिफ्टी टू नंबर प्रश्न, कौन सा विटामिन शरीर में बनने वाले हानिकारक रसायन को नष्ट करता है? तो याद रखिएगा विटामिन ई। सॉरी, तिरपन नंबर क्वेश्चन, केसिन किसमें पाया जाने वाला प्रोटीन है? तो याद रखिएगा दूध में।
54 नंबर प्रश्न, कौन सा विटामिन आंत के जीवाणुओं द्वारा शरीर में संश्लेषित होता है? तो याद रखिएगा विटामिन के। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है फ्रेंड्स, याद रखिएगा V V I very very important प्रश्न है। चलिए अगला क्वेश्चन इसी को घुमा के कैसे पूछेगा, कौन सा विटामिन शरीर के अंदर संश्लेषित किया जा सकता है? तो याद रखिएगा विटामिन के। चलिए फ्रेंड्स, टोटल हमने 106 प्रश्न करवा दिए हैं विटामिन से। अब आशा करता हूं एक भी प्रश्न आपको एग्जाम में नहीं छूटेंगे अगर हमारा दोनों वीडियो आप देख लेते हैं तो। चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद।